China अभी भूकंप से उभरा भी नहीं था कि ठंड और बर्फबारी ने उसकी हालात खराब कर दी है। चीन का उत्तर पूर्वी इलाका माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस तापमान से जूझ रहा है। ग्यारह दिसंबर से अब तक 300 घंटे तापमान शून्य से नीचे रहा। पूरे चीन को कंपकपा देने वाली ठंडी हवा और बर्फ आर्कटिक से निकली हवा का नतीजा है। बहत्तर साल बाद चीन में दिसंबर महीने में तापमान माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुँच चुका है। वहीं राजधानी बीजिंग में सब जीरो तापमान का रिकॉर्ड उन्नीस सौ इक्यावन के बाद टूटा है। चीन का उत्तरी और उत्तर पूर्वी इलाका भयानक ठंड से जूझ रहा है। वहीं उन्नीस सौ इक्यावन के बाद ऐसा पहली बार हुआ जब इतने ज़्यादा घंटों तक तापमान जीरो के नीचे रहा हो। बीजिंग खुद नौ दिनों तक लगातार माइनस दस डिग्री सेल्सियस के तापमान से जूझता रहा है। मध्य चीन के हैनान प्रांत और बीजिंग के दक्षिण पश्चिम वाले इलाकों में गर्मी प्रदान करने वाले सिस्टम फेल हो गया है। जियाओजियो शहर में थर्मल पावर सप्लायर ज़्यादा डिमांड की वजह से बंद हो चुके हैं। जियाओजियो वांगफंग में हीटिंग बॉयलर्स हैं जो इस समय ख़राब हो चुके हैं। अब वो गर्म पानी की सप्लाई नहीं कर पा रहे, उन्हें ठीक करने का प्रयास किया जा रहा है। हैनान प्रांत के पुयांग और पिशडिशांग शहरों में ही सरकारी विभागों और प्रशासनिक कार्यालयों में गर्मी पानी की सप्लाई रोक दी गई है ताकि आम लोगों को यह सुविधा मिलती रहे। इन दोनों शहरों की भी हालत ख़राब है, वहाँ भयानक सर्दी है। मौसम विभाग का मानना है कि चीन के इस इलाके को राहत तब मिलेगी जब गर्म हवाएं उत्तर से दक्षिण की ओर बहेंगी। ऐसा इस हफ्ते के अंत तक होने की संभावना है। चीन के आधुनिक इतिहास का सबसे भयानक भूकंप हफ्ते भर पहले आया था। 6.2 तीव्रता के इस भूकंप की वजह से एक सौ उनचास लोगों की मौत हो गई थी, दो लोग लापता है। इस भूकंप की वजह से गांसू और qinghai प्रांत हिल गए। इन प्रांतों में ज़्यादातर एच यू आई समुदाय के लोग रहते हैं। ये एक अल्पसंख्यक समुदाय के लोग हैं। गांसू में दो लाख से ज़्यादा मकान गिरे हैं। पंद्रह हज़ार मकान गिरने की कगार पर हैं। गांसू से 1.45 लाख लोगों को विस्थापित करना पड़ा। यहाँ पर 117 लोगों की मौत हुई जबकि सात सौ इक्यासी लोग जख्मी हुए। किंगहाई में बत्तीस लोग मारे गए, दो लापता है। प्रशासन का कहना है कि भूकंप की गहराई ज़्यादा ना होने की वजह से नुकसान ज़्यादा हुआ है, क्योंकि इस इलाके में नरम सेंटीमेंट्री पत्थर ज़्यादा हैं। ज़्यादातर मकान लकड़ी और ईंटों के बने हैं। भूकंप के हिसाब से इन्हें बनाया नहीं गया था, इसलिए ये गिर गए। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।